नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। हमारे इस न्यूज चैनल TW News में। दोस्तों, अगर अभी तक मेरे चैनल TW News को सब्सक्राइब नहीं किये हो, तो सब्सक्राइब कर लें। ताकि ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट आप तक तुरंत पहुँचे। तो चलिए, आज का मुख्य समाचार जानते हैं। भारत के प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी फ्रांस के बाद संयुक्त अरब अमीरात का दौरा पूरा कर चुके हैं। शनिवार को UAE के राष्ट्रपती मोहम्मद बिन जायद अलनाहियान से बातचीत के बाद उन्होंने भारतीय रुपे और UAE के मुद्रा दिरहम में कारोबार का एलान किया। पी-म मोदी ने जल्द ही द्विपक्षिय कारोबार 85 अरब से बढ़कर 100 अरब डॉलर होने की उम्मीद जताई। दोनों देशों के बीच अपनी-अपनी मुद्रा में कारोबार का एलान भारत और संयुक्त अरब अमीरात क बीच संबंधों में नया मील का पत्थर माना जा रहा है। पिछले कुछ वर्षों में भारत और युवेई के रिष्टों में खासी गर्माहट आई है। पिछले साल जब मोदी युवेई पहुंचे थे तो राष्ट्रपती मोहम्मद बिन जायद अल-नाहियान अपने अब तक के शासन के दौरान उन्होंने खाडी देशों से भारत के संबंधों को बढ़ाने पर खासा ध्यान दिया है। इसलामिक देशों से संबंधों को मजबूत करने को काफी गंभीरता से लिया है। जहां तक युवेई का सवाल है तो मोदी ने यहां का पहला दौरा अगस्त 2015 में, दूसरा फरवरी 2018 में और तीसरा अगस्त 2019 में किया और चौथा दौरा जून 2022 में किया था। मौजूदा इसलामिक दौरा युवेई का उनका पांचमा दौरा है। जब मोदी ने अगस्त 2015 में युवेई का पहला दौरा किया, तो ये पिछले 34 सालों में किसी भारतिय प्रधानमंतरी का पहला दौरा था। मोदी से पहले 1981 में इंदिरा गांधी ने युवेई का दौरा किया रही तवज्जो की जलक 2017 में गनतंत्र दिवस के मौके पर मिली। उस समय मोधी सरकार ने मोहम्मद बिन जायद अलनाहियान को ही चीफ गेस्ट के रूप में नियोता दिया था। तब मोहम्मद बिन जायद अलनाहियान युएई के राश्ट्रपती नहीं थे, बलकि अबूध के क्राउन प्रिंस थे। परंपरा के हिसाब से भारत गनतंत्र दिवस पर किसी देश के प्रधानमंत्री या राश्ट्रपती को ही मुख्य अतिति बनाता है। लेकिन अलनाहियान 2017 में गनतंत्र दिवस पर मुख्य अतिति बनकर आये थे। भारत और संयुक्त अरब अमीरा पिछले वित्त वर्ष 2022-23 के दौरान UAE भारत को कच्चा तेल सप्लाई कराने वाला तीसरा बड़ा देश था, भारत के तेल आयात में इसकी 10 फीसदी हिस्सेदारी थी, लेकिन भारत ने UAE से अब गैर तेल कारोबार को 2030 तक बढ़ा कर 100 अरब डॉलर तक ले जाने का फैसला किया है। भारत 2027 तक अपनी अर्थ व्यवस्था का आकार बढ़ा कर 5 ट्रिलियन डॉलर करना चाहता है। इसी लक्ष को हासिल करने के लिए वो 2030 तक अपने निर्यात को बढ़ा कर 1 ट्रिलियन डॉलर तक ले जाना चाहता है। CEPA इसमें एहम भूमिका निभा सकता है। 1970 के दशक में भारत का UAE से द्विपक्षी अव्यापार महज 18 करोड डॉलर का था जो अब बढ़कर 85 अरब डॉलर का हो गया है। अमेरिका और चीन के बाद UAE 2021-22 में भारत का तीसरा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। अमेरिका के बाद भारत सबसे ज्यादा निर्यात UAE में करता है। UAE में भारत के राजदूद संजय सुधीर के मुताबिक UAE के साथ भारत का कारोबार एक ही साल में 19 फीसदी बढ़ गया है। प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने अपनी मौजूदा UAE यात्रा में वहां के राष्ट्रपती से एनरजी, फूड सिक्योरिटी और रक्षा समेत कई मुद्दों पर चर्चा की। मीडिया खबरों के मुताबिक मोदी और मोहम्मद बिन जायद के एजेंडे में 2022 में हुए CEPA की समीक्षा भी था। UAE के साथ भारत के कारोबारी रिष्टे जिस तेजी से बढ़ रहे हैं वो कई विशलेशकों के लिए चौकाने वाला है। UAE अब भारत में चौथा सबसे बड़ा निवेशक बन गया है। इस समय भारत में इसका निवेश 3 अरब डॉलर से भी ज्यादा हो चुका है। 202, 21 में भारत में इसका निवेश 1.03 अरब डॉलर था। उस वक्त ये भारत में दुनिया का सात्वां बड़ा निवेशक था। यानि सिर्फ एक ही साल में इसने तीन पायदान की छलांग लगाई है। इंडियन काउंसिल ओन अफ वर्ल्ड अफेयर के फैलो और मध्यपूर्व मामलों के जानकार फज्जुर रह्मान सिद्धीखी कहते हैं। मोधी सरकार केमेक इन इंडिया और स्टार्ट अप इंडिया जैसे अभियानों में युवेई को समभावनाएं दिख रही हैं। और वो इनमें निवेश बढ़ा रहा है। वो कहते हैं। सबसे बड़ी बात ये भारत में युवेई के निवेश और कारोबार में लगातार निरंतरता दिख रही है। ये बड़ी बात है। क्योंकि कारोबारी समझोता तो हम कई देशों से करते हैं, लेकिन निवेश और कारोबार में निरंतर उच्छाल दोनों देशों के रिष्टे की गहराई को बयां कर रहे हैं। इस रफ्तार को बरकरार रखने के लिए नरेंद्र मोदी बार-बार UAE की यात्रा कर रहे हैं। ये उनकी पाँचविय यात्रा है। इसके लिए वो 2.7 अरब डॉलर का निवेश करेगा। इसके साथ अब उसका फोकस, फूड बिजनेस, ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर, रियल एस्टेट कारोबार और ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर पर है। इन सभी कारोबारों के लिए वो भारत को एक भरोसेमंद पार्ट रज्यों को तवज्जो दे रहा है। आफ़ाज होने की स्थिती में भारत इस भूमिका में फिट बैठता है। यूएई की भारत के हथियारों में भी दिल्चसपी है। वो भारत से ब्रमोस मिसाइल खरीदना चाहता है।। इसके साथ ही वो भारत के साथ मिलकर मिलिटरी हार्डवेर की भी मैनियुफैक्चरिं करना चाहता है। ये भारत के भी मेक इन इंडिया अभियान के लिए मुफीद बैठता है। चरम पंथ के खिलाफ UAE भारत का मुखर समर्थक रहा है। फज्जुर रिमान सिद्धी की कहते हैं। इस मुद्दे पर UAE ने हमेशा भारत का समर्थन किया है। वो गुड और बैड टेरिजम में भेद नहीं करता। उसका कहना है कि चरम पंथ गुडिया बैड नहीं होता। भारत में चरम पंथी काररवाईयों को अंजाम देकर UAE में छिपने वालों के खिलाफ भी ये काफी सخت रहा है। वहीं मिलकर लड़ने की प्रतिबधता जताई थी। भारत ने जलवायू परिवर्तन के मुद्दे पर खुद को अग्रिम मोर्चे पर रखा है। UAE भी क्लीन एनरजी के मुद्दे पर काफी मुखर है। वह इस बार संयुक्त राष्ट्र के 28 वें जलवायू परिवर्तन सम्मेलन कॉप 28 का आयोजन कर रहा है। संयुक्त अरब अमीरात ने अबुधाबी नेशनल ओन्यल कंपनी के ग्रुप CEO सुल्तान एहमद अलजाबिर को इसका अध्यक्ष नामित किया है। ये सम्मेलन दुबई में इस साल 30 नवंबर से 12 दिसंबर तक आयोजित किया जाएगा। भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने अपनी मौजूदा UAE यात्रा में स्योपी 28 के अध्यक्ष के तौर पर UAE की अध्यक्षता को पूरा समर्थन देने का वादा किया है। फज्जुर रह्मान कहते हैं मोदी की फ्रांस और उसके बाद UAE की यात्रा का एक खास मकसद है। दरसल मोदी की फ्रांस और UAE की यात्रा का फोकस साफ था। एनरजी सिक्योरिटी और क्लाइमेट चेंज के मुद्दे को सुलजाने के लिए एक तिकड़ी बनाना। इस लिहाज से भारत और UAE का सहयोग काफी काफी अहम है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी तो ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। हम आपके लिए हर रोज इस तरह की वीडियो लाते रहते हैं। तो मैं अब आपसे मिलूँगा एक नई वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और देखते रहिए भारत का सर्वश्रेष्ट हिंदी न्यूज चैनल टी डबलू न्यूज जय हिंद जय भारत